नमस्कार, मेरा नाम है अंशिता और आप देख रहे हैं Article19 India. भारत की राजनीति में एक बहुत बड़ा विस्फोट होने वाला है और वो विस्फोट होगा महाराष्ट्र में। इन दिनों दिल्ली से मुंबई तक राजनीति के हर विश्लेषक के सामने एक ही सवाल है, क्या बयासी साल के शरद पवार का हाल उद्धव ठाकरे की तरह होने वाला है कि ना पार्टी बचेगी और ना परिवार? ये सवाल इसलिए उठा है कि उनके भतीजे अजित पवार के बारे में एक हाहाकारी खबर उड़ी है और खबर ये है कि वो लगातार देवेंद्र फडणवीस के संपर्क में है और 30 से 40 विधायकों के साथ बीजेपी सरकार में शामिल हो सकते हैं। ये अटकलें उस समय तेज हो गई जब उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल से पार्टी की पहचान से कट्टी कर ली। इसी के बाद पूरे महाराष्ट्र में बवाल मच गया कि क्या अजित पवार बीजेपी के साथ जाने वाले हैं, क्या शिवसेना की तरह एनसीपी में भी होंगे दो फाड़, क्या बीजेपी ने एनसीपी में भी कर दी है सेंधमारी। राजनीति के गलियारों में कयासों की बाढ़ आ गई, लेकिन इसी बीच अजित पवार का एक और ऐसा बयान आया जिसने कहानी में ट्विस्ट ला दिया। उन्होंने कह दिया है कि ये सब अफवाह है, मैं मरते दम तक सिर्फ एनसीपी के साथ ही रहूंगा। लेकिन अजित पवार की जुबान उनके राजनीतिक संकेतों का साथ नहीं दे रही है। अजित पवार ने यह कहकर कि जब तक जान में जान है तब तक एनसीपी से जुड़ा रहूंगा, सियासी गलियारों में एक और तूफान ला दिया। उनकी कोशिश तो मामले पर मिट्टी डालने की थी, लेकिन राजनीति के जानकारों ने उनके इशारे को कुछ और ही बता दिया। कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र में एक बार फिर वही हो सकता है जो पिछले साल हुआ था। इस सियासी उठापटक ने जून 2022 की यादों को ताजा कर दिया है। आपको याद होगा जून 2022 में शिवसेना में हलचल मची हुई थी। एकनाथ शिंदे कुछ विधायकों के साथ असम के गुवाहाटी चले गए थे। याद कीजिए, उद्धव ठाकरे से बगावत करने के बाद एकनाथ शिंदे भी लगातार यही कह रहे थे कि मैं पक्का शिवसैनिक हूं, बाला साहब की बनाई पार्टी से गद्दारी नहीं करूंगा। उन्होंने वाकई पार्टी नहीं छोड़ी, पार्टी पर ही कब्जा कर लिया। बाद में जो हुआ वो सभी ने देखा। जुलाई के पहले हफ्ते में ही महाराष्ट्र की सत्ता पर नई सरकार काबिज थी। एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बने और फडणवीस को बनाया गया उप मुख्यमंत्री। लेकिन लड़ाई यही नहीं थमी। सत्ता की लड़ाई के बाद शिवसेना पर दावेदारी की लड़ाई शुरू हुई और अंत में चुनाव आयोग ने शिंदे गुट को शिवसेना, उनका चुनाव चिन्ह और पार्टी की पूरी प्रॉपर्टी सौंप दी। यानी शिंदे ने जो कहा था वही किया, शिवसेना नहीं छोड़ी बल्कि उद्धव से उनके पिता की खड़ी की हुई शिवसेना ही छीन ली। अब ऐसी ही भूमिका अजित पवार लिखते नजर आ रहे हैं। अजित पवार और बीजेपी की नजदीकियां कोई आज की नहीं है। याद कीजिए साल 2019, शरद पवार महाविकास अघाड़ी सरकार की प्रस्तावना लिखने में व्यस्त थे और अजित पवार फडणवीस के साथ राजभवन जाकर रात के तीसरे पहर में उप मुख्यमंत्री की शपथ ले आए थे।
हालांकि ये याराना केवल आठ दिन वाला था और अजित पवार वापस अपने चाचा की शरण में लौट आए, लेकिन इस बार भतीजे ने खलबली मचा दी है। चलिए समझते हैं कि लोग उनके इस दावे पर भरोसा क्यों नहीं कर पा रहे हैं कि बेवजह गलतफहमी फैलाई जा रही है। जब तक जान में जान है तब तक एनसीपी से जुड़ा रहूंगा, चाहो तो एफिडेविट पर भी लिख कर दे दूं, लेकिन ये कहने की जरूरत ही क्यों पड़ी? ऐसा इसलिए कि अजित पवार पार्टी के एक तय कार्यक्रम में नहीं पहुंचे। दूसरी तरफ उनके घर पर अचानक से एनसीपी के कई विधायक मिलने के लिए पहुंचने लगे। इसी बीच सुप्रिया सुले का बयान आया कि पंद्रह दिन में दो बड़े सियासी धमाके होंगे, एक दिल्ली की राजनीति में और दूसरा महाराष्ट्र की राजनीति में। उनसे पूछा गया कि क्या अजित पवार बीजेपी के साथ जा रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया, मेरे पास गॉसिप के लिए समय नहीं है, जनप्रतिनिधि के तौर पर मेरे पास बहुत काम है, इसलिए मुझे इसकी जानकारी नहीं है। इतना ही नहीं, उन्होंने पत्रकारों पर भड़कते हुए कहा कि आप चैनल वाले एक यूनिट अजीत दादा के पीछे लगा दें, प्रदेश में कई समस्याएं हैं, एक कार्यक्रम के रद्द होने से कुछ नहीं होता। ऐसी ही बात एनसीपी मुखिया शरद पवार ने भी की। उन्होंने कहा कि अजित पवार राज्य के कई कार्यक्रमों में व्यस्त हैं और उनके पास इन बेकार के मुद्दों में सिर खपाने के लिए समय नहीं है। इसी के साथ अजित पवार सफाई देने के लिए सामने आए कि वो कहीं नहीं जा रहे हैं, मैं पार्टी और शरद पवार के प्रति बहुत वफादार हूं और जो भी वो कहेंगे वही करूंगा। जो बातें मीडिया में फैलाई जा रही हैं वो हमारे खिलाफ साजिश है। तो सवाल है कि अजित पवार ने अपने फेसबुक और ट्विटर से एनसीपी के पार्टी चिन्ह को क्यों हटाया? इसी के बाद अजीत के बीजेपी में जाने की अटकलों को और भी ज्यादा बल मिला। बीते काफी दिनों से इसको लेकर चर्चा जोरों पर थी कि अजीत पवार अपनी खुद की सियासी पिच तैयार करने के लिए पाला बदल सकते हैं। कहा यह भी जा रहा है कि वो एकनाथ उद्धव गुट पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अब अजीत ने साफ कर दिया कि जब तक जान है वो एनसीपी नहीं छोड़ेंगे। राजनीति की चालें इतनी सीधी नहीं चली जाती। दावा किया जा रहा है कि एनसीपी के करीब तीस से चालीस विधायक अजीत पवार के संपर्क में हैं। एक तरफ अजीत पवार कह रहे हैं कि वो एनसीपी नहीं छोड़ेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ विधायक खुलकर उनके समर्थन में आ गए हैं। तीन विधायक माणिक कोकाटे, सुनील शेलके और अन्ना बंसोड़ ने खुलकर ऐलान कर दिया है कि अजीत जो भी फैसला लेंगे हम उनके साथ खड़े रहेंगे। तो सवाल है कि अजीत पवार क्या फैसला लेने की सोच रहे हैं? निश्चित तौर पर अपने समर्थक विधायकों के साथ उन्होंने इसकी चर्चा की होगी या उनका मन टटोला होगा। देखिए, एनसीपी में ये लड़ाई हर दो तीन साल पर जोर पकड़ती रहती है कि शरद पवार के बाद कौन, बेटी सुप्रिया सुले या भतीजे अजीत पवार। शरद पवार ने अभी तक बहुत चतुराई से दोनों को एक साथ जोड़े रखा है, लेकिन अजीत पवार लंबे समय से चाहते हैं कि शरद पवार उन्हें पार्टी का उत्तराधिकारी घोषित कर दें।
शरद पवार बयासी साल के हो चुके हैं और अभी तक असमंजस में हैं। जब महाविकास अघाड़ी सरकार का गठन हो रहा था तो उन्होंने जमकर सुप्रिया सुले को आगे बढ़ाया था और इससे अजीत पवार असहज हो गए थे। यानी महाराष्ट्र की सत्ता में एक बार फिर से उद्धव ठाकरे और शिवसेना की कहानी चल पड़ी है, बस किरदार बदल गए हैं। कुछ जानकारी से बीजेपी का प्लान बी भी बता रहे हैं। दरअसल शिंदे गुट के पास शिवसेना के 40 विधायक हैं। उद्धव गुट और शिंदे गुट के बीच विवाद सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। अगर शिंदे गुट केस हार जाता है तो ये 16 विधायक सदस्यता खो बैठेंगे। उस स्थिति में अगर अजीत एनसीपी के 40 विधायकों के साथ भाजपा के साथ आ जाते हैं तो सरकार बच सकती है। एनसीपी के कुल तिरपन में से 40 विधायक अजित पवार के साथ बताए जाते हैं। भाजपा को सपोर्ट करने के लिए अजीत लगातार इन सभी विधायकों के संपर्क में है। ऐसा कहा जा रहा है कि अजीत ने इन सभी विधायकों से सहमति पत्र भी ले लिया है। वो भाजपा में शामिल नहीं होंगे, बाहर से समर्थन देंगे। आगे क्या होने जा रहा है इस पर नजर रखना बहुत दिलचस्प होने जा रहा है। इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है कि यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसको भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।